लोकसभा चुनाव का ऐलान हो गया है। चुनाव आयोग ने लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों को सबके सामने रख दिया है। आयोग की घोषणा के मुताबिक 19 अप्रैल से सात चरणों में वोटिंग होगी। इसके बाद 4 जून को मतों की गिनती होगी और चुनाव के नतीजे घोषित किए जाएँगे, जिसके बाद पूरे देश में आचार संहिता भी देखने को मिलेगी। ऐसे में कई बदलाव भी देखने को मिलेंगे, जिसमें सरकार चुनावी परिणाम आने तक निष्क्रिय मोड में आ जाएगी। इसके साथ ही सरकार को चुनाव आयोग के दिशा निर्देश का पालन करना होगा। चुनाव आते ही लोगों के मन में ये सवाल जरूर होगा कि आखिर जिले के डीएम की पावर इस दौरान कितनी बढ़ जाती है, संविधान क्या कहता है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से आपको बता दें। चुनाव आते ही कई बदलाव देखने को मिलते हैं। इनमें सबसे बड़ा बदलाव डीएम की पावर को लेकर है, क्योंकि इनके अधिकारों में काफी इजाफा हो जाता है। और इतना ही नहीं, छोटे से लेकर बड़े बदलाव को लेकर संबंधित डीएम की परमिशन भी लेनी पड़ती है। चुनाव या आचार संहिता के दौरान प्रशासनिक ढांचे की पावर Election Commission के पास चली जाती है और इसमें राज्य सरकार का दखल नहीं होता है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो चुनाव कराने की जिम्मेदारी चुनाव आयोग की होती है, चाहे वो लोकसभा हो या विधानसभा। आयोग इसके लिए जिले के कलेक्टर को प्रिसाइडिंग ऑफिसर नियुक्त करता है। इसका जिक्र आर्टिकल 324 के उप अनुच्छेद 6 में भी देखने को मिलता है। आचार संहिता लागू होने पर चुनाव आयोग के पास राज्य या देश के प्रशासनिक ढांचे का कंट्रोल आ जाता है, जिसमें किसी भी तरह के अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग पर भी रोक लग जाता है। हालाँकि चुनाव से पहले Election Commission इसका रिव्यू करता है और अगर उसे लगता है किसी अधिकारी का ट्रांसफर या पोस्टिंग दूसरी जगह होना चाहिए तो वो सरकार को राय देता है। अब आते हैं अपने मुख्य सवाल पर। डीएम यानी जिला निर्वाचन अधिकारी के पावर की बात करें तो इसकी शुरुआत जिले में आचार संहिता लागू करने के साथ होती है। आमतौर पर सिस्टम पर नेताओं का प्रभाव देखा जाता है, लेकिन चुनाव के समय ऐसा नहीं होता है, क्योंकि आचार संहिता लागू हो जाती है। इस दौरान राज्य सरकार भी किसी तरह से दखल नहीं दे सकती है। इसके साथ ही सारा कंट्रोल चुनाव आयोग के पास आ जाता है। जिले में क्या होगा और नहीं, यह जिला निर्वाचन अधिकारी ही तय करेगा। उम्मीदवारों को रैली निकालनी हो या किसी तरह की परमिशन लेनी हो, चाहे वो देश के प्रधानमंत्री के लिए ही क्यों ना हो, यह सब कुछ उस समय डीएम यानी जिला निर्वाचन अधिकारी ही तय करता है। इतना ही नहीं, नामांकन में कमी होने पर Election Commission के द्वारा अपॉइंट किए गए रिटर्निंग ऑफिसर उसे रिजेक्ट भी कर सकते हैं। इसके साथ ही उम्मीदवार खर्चा कितना करेगा, रैली कैसे करेगा, क्या कर सकते हैं और क्या नहीं, यह तय करने की जिम्मेदारी भी इन्हीं की होती है। खैर, लोकसभा चुनाव को लेकर दी गई ये जानकारी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट कर ज़रूर बताएँ। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें InKhabar.